हेलो welcome back guys, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी फॉर स्टॉक।
सो गाइस आज है ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त 2024। इस वीडियो में एक बार फिर से आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल से टारगेट्स आने वाले मंडे सेशन ऑनवर्ड कैसे हो सकते हैं। अब देखिए आपके सामने अभी यहाँ पर अमेरिकन मार्केट के लास्ट की क्लोजिंग के स्क्रीनशॉट है। आप देखोगे तो अमेरिकन मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी के साथ में क्लोजिंग हुई है लास्ट फ्राइडे सेशन में। नैस्डैक के अंदर भी आप देखोगे 200 पॉइंट से ज़्यादा की तेज़ी के साथ यहाँ पर क्लोजिंग हुई है। एस एन पी 500 इंडेक्स यहाँ भी सवा परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी के साथ क्लोजिंग हुई है। तो अब अमेरिकन मार्केट में तेज़ी के पीछे एक बहुत बड़ा कारण है और जो कारण जिसकी वजह से आज यहाँ पर तेज़ी बनी है ये उसका सिर्फ एक ट्रेलर हो सकता है। अगर वो कारण वाकई में सक्सेस हो जाता है तो आगे चल करके आपको ये तेज़ी इसी तरह से और अच्छी बनती नजर आएगी। और अभी हमारे लिए 25 का के का जो लेवल है वो एक अनरियलिस्टिक लेवल हो जाता है, कई बार साइकोलॉजिकल बैरियर हो जाता है, बट आगे चल करके आपको ये एक ऐसा लेवल हो जाएगा कि आपको वो सपोर्ट बन जाएगा और आपको थर्टी के का लेवल जो निफ्टी में है वो आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो क्या है वो कारण, सबसे पहले आते हैं उसके ऊपर, देन उसके बाद वापस हम लोग आएंगे इसके चार्ट के ऊपर। तो इसके लिए हम लोग आ चुके हैं यहाँ पर। आप देखेंगे एक अपडेट जो आया है यूएस इकोनॉमी से। Time has come to US Federal Reserve to cut interest rate says Powell. तो देखो यहाँ पर यूएस फेड के चेयरमैन की तरफ से एक बड़ा अपडेट यहाँ पर आ चुका है और इन्होंने यहाँ पर अपना क्लियर इंडिकेशन दे दिया है कि अब रेट कट की सीरीज़ ये लोग स्टार्ट करने वाले हैं, बिकॉज अब वक्त आ चुका है कि अब यूएस फेड को थोड़ी सी ढील बरती जाए, क्योंकि मार्केट के अंदर जो रिसेशन का खतरा था वो अब यहाँ से गायब हो चुका है। Time has come for US Federal Reserve to cut interest rate, chairman declared hailing progress in the battle to bring down inflation. जो महंगाई के विरुद्ध जो इनकी लड़ाई चल रही थी, इन्फ्लेशन जो पीक पर जा चुका था, तो उसके अगेंस्ट ये लोग फाइनली अब जीतने वाले अपनी इस लड़ाई को। और यहाँ पर आप देखो जो इनका यूएस लेबर का जो मार्केट का जो रिपोर्ट लगातार आ रहा है कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के बाद, अब वहाँ पर जो इनको चाहिए था प्रोग्रेस वो इनको मिलना स्टार्ट हो चुका है। Unemployment ticked up last month, last महीने का जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसका डेटा भी इनके अकॉर्डिंग आया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि 2022 में आप देखो जून के महीने के अंदर जो यूएस के अंदर इन्फ्लेशन था वो 9.1% चला गया था, जो कि 40 साल के हाईएस्ट लेवल पर जा चुका था, जिसकी वजह से सभी मार्केट के अंदर गिरावट भी आपने देखा था कि जून 2022 में अच्छे खासे मार्केट ने अपना लो बनाया था। और उसके बाद आपने देखा यूएस फेड ने लगातार रेट बढ़ाए और रेट बढ़ाने की वजह से इनके जो इकोनॉमी है उसके अंदर अब इसका असर दिखना स्टार्ट हो चुका है। 2.9% पर जुलाई मंथ का इनका डेटा इन्फ्लेशन का आया है और इनका जो आइडियल इन्फ्लेशन होता है अमेरिका का वो 2% के आसपास का होता है। तो टू का जो इनका दो परसेंट का जो टारगेट है इसको ये ऑलमोस्ट अचीव कर चुके हैं। बस थोड़ा सा और इनको मेहनत करना है, यानी कि विद इन वन मंथ इनका मानना है कि एक महीने के अंदर ये इस टारगेट को भी अचीव कर लेंगे। और अब यहाँ पर इनकी जो इकोनॉमी है उसकी सॉफ्ट लैंडिंग यहाँ पर होनी स्टार्ट हो चुकी है, जो कि अच्छा इंडिकेशन है। और जो रिसेशन का खतरा यहाँ पर मंडरा रहा था वो भी खतरा अब यहाँ से जा चुका है। तो इसीलिए अब इनकी तरफ से ऐसा बताया जा रहा है कि रेट कट जो है सीरीज स्टार्ट हो जाएगी। और रिसेंटली आपने देखा था कि यूके का सेंट्रल बैंक है उसने भी पहली बार कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के बाद अपने रेट कट किए थे और उसकी वजह से थोड़ा सा मार्केट के अंदर रिवाइवल भी आपने देखा था कि यूरोपियन मार्केट के अंदर भी तेज़ी बना। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो मार्केट में फ़िलहाल अच्छे इंडिकेशन हम लोग को मिल रहे हैं आने, आने वाले एक महीने के लिए। और वैसे भी आप देखें तो सितंबर और अक्टूबर का जो महीना होता है मार्केट के लिए काफ़ी अच्छा रहता है, तेज़ी भरा वाला। तो ये सारे इंडिकेशन फिलहाल हमारे लिए अच्छे इंडिकेट कर रहे हैं। अब इसके बाद हम लोग आते हैं और देख लेते हैं कि ग्लोबल मार्केट का डेटा क्या इंडिकेट कर रहा है। अब इसके बाद हम लोग शुरुआत करेंगे हमारे ग्लोबल मार्केट के डेटा से। आप देखो निफ्टी की क्लोजिंग हुई है चौबीस हज़ार आठ सौ पर। अगर मार्केट की गैपिंग अच्छी, गैप अप अच्छा होता है मंडे सेशन में तो फिर डेफिनेटली हम लोग एक अच्छी पच्चीस हज़ार के ऊपर भी हो सकता है कि हम लोग शायद ओपन कर जाएँ। सेंसेक्स इक्यासी हज़ार के लेवल पर क्लोजिंग किया, निफ्टी बैंक पचास हज़ार नौ सौ के ऊपर क्लोज किया। थोड़ा सा मोमेंटम जितना हमको चाहिए था वैसा मोमेंटम लास्ट फ्राइडे सेशन में हमको मिला नहीं सेंसेक्स की एक्सपायरी के अंदर। यूरोपियन मार्केट हम लोग देख सकते हैं कि लंदन मार्केट में तेज़ी के साथ बाजार क्लोज किए, पेरिस मार्केट के अंदर तेज़ी के साथ क्लोज किए, फ्रैंकफर्ट डैक्स जर्मनी यहाँ भी एक सौ उनतालीस पॉइंट्स की तेज़ी के साथ में क्लोज किया है। तो यूरोपियन मार्केट से भी फिलहाल हमें अच्छे पॉजिटिव इंडिकेशन मंडे सेशन के लिए मिल रहे हैं। इसके अलावा एशिया के बाजार में आप देखेंगे जापान एक सौ तिरपन पॉइंट्स की तेज़ी हुई है, हांगकांग के अंदर हल्की सी गिरावट है, चाइनीज़ मार्केट हल्की सी तेज़ी के साथ क्लोज हुई है। फिलहाल एशियन मार्केट से हम लोग को पॉजिटिव इंडिकेशन मिल रहे हैं, तो ये भी फिलहाल हमारे लिए अच्छे संकेत हैं। तो ग्लोबल मार्केट का डेटा को फिलहाल अभी हम लोग पॉजिटिव साइड में रख के अपने आगे का व्यू बनाएंगे। इसके बाद हम लोग नज़र डालेंगे ग्लोबल मार्केट डेटा के बाद एफ I S और डी I S क्या करके गए हैं। देखो एफ I S ने कैश मार्केट में खरीदारी की है उन्नीस सौ चवालीस करोड़ की, डी I S की तरफ से भी बाइंग देखने को मिली है अट्ठाईस सौ करोड़ से ज़्यादा की। फिलहाल ये तो हमारे लिए अच्छा इंडिकेशन है कि मार्केट में इनकी तरफ से बाइंग हो रही है। इंडेक्स ऑप्शन के अंदर बिकवाली है जो कि अच्छे इंडिकेशन है। और इंडिया विक्स की बात करें तो इंडिया विक्स में भी फिलहाल चार परसेंट का तेज़ी बनी हुई है। तो ओवरऑल जो डेटा है ये वाला पॉजिटिव साइड में है। इंडिया विक्स में तो तेज़ी बनी है बट ठीक है अभी चौदह के नीचे हम लोग हैं तो कोई ज़्यादा बड़ी दिक्कत वाली बात है नहीं। तो इस डेटा का भी फिलहाल हम लोग पॉजिटिव साइड में रख के अपने आगे का व्यू बनाएंगे। अब इसके बाद एक नज़र डाल लेते हैं एफ I S और डी I S की पोजीशन के बाद निफ्टी का P C R ratio twenty ninth अगस्त का क्या इंडिकेट करता है। देखो P C R ratio one point zero two के आसपास का है, हल्का सा बढ़ा हुआ है बट पोजीशन काफ़ी लाइट है। ऊपर की साइड में जो रजिस्टर्स हमको मिल सकता है बाज़ार में, देखो ज़्यादा बड़े रजिस्टर्स हमारे सामने है नहीं है, छोटे छोटे रजिस्टर्स है लाइक twenty five thousand one hundred का हमारे सामने एक स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस है। यहाँ के आसपास आने पर ही हम लोग को थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। इसको अगर हम लोग पार कर जाते हैं इस हफ्ते के अंदर तो फिर एक छोटा सा रजिस्टेंस हमको मिलेगा जो कि रहेगा पच्चीस हज़ार तीन सौ के लेवल का। तो ऊपर में रजिस्टेंस जो है काफ़ी वीक है, नीचे में जो सपोर्ट मार्केट ने फॉर्म किया है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है चौबीस हज़ार सात सौ का। चौबीस सात सौ का मार्केट तोड़ता है मंडे सेशन के बाद किसी भी दिन, देन उस केस में मार्केट के अंदर वीकनेस एक्सटेंड हो सकती है, बट अदरवाइज मार्केट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। चौबीस हज़ार सात सौ हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा। ऊपर में रजिस्टेंस पच्चीस हज़ार सौ का है। चार सौ पॉइंट की रेंज थोड़ी सी वाइड रेंज इस पर रहेगी क्योंकि मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी थोड़ी सी बढ़ेगी मंडे सेशन के बाद। इसके बाद एक नज़र डाल लेते हैं बैंक निफ्टी का पीसीआर रेशियो ट्वेंटी एट्थ अगस्त का। इसका जो पीसीआर रेशियो है काफ़ी लाइट है, जीरो पॉइंट एट सिक्स के आसपास का है।
पोजीशन अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो कॉल लेटर थोड़े ज़्यादा एक्टिव है। इक्यावन हज़ार पाँच सौ के लेवल पर कॉल लेटर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो रखे हैं। इक्यावन हज़ार पाँच सौ का level make and break level है। अगर ये टूटता है तो कॉल लेटर सरेंडर कर देंगे और उस केस में फिर हमारे सामने जो नेक्स्ट रजिस्टर्स होगा वो सीधा बावन हज़ार के लेवल का रहेगा। नीचे की साइड में जो मार्केट ने सपोर्ट फॉर्म किया है वो है आपका पचास हज़ार पाँच सौ का। पचास हज़ार पाँच सौ का लेवल मार्केट के लिए सपोर्ट का काम कर सकता है। मार्केट को इसके ऊपर खुलना होगा, खुलने के बाद सस्टेन करना होगा और चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा है कि मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करेगा। तो बैंक निफ्टी के डेटा के अंदर फिलहाल यहाँ से ज़्यादा कुछ देखने लायक है नहीं है। अब इसके बाद सीधा हम लोग चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट के ऊपर। अब इसके बाद देखिए हम लोग आते हैं सबसे पहले यूएस डॉलर इंडेक्स। आप देखेंगे यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट हुई है जो कि हमारे बाज़ार के लिए एक अच्छा संकेत है। इसके बाद हमारा चार कंपनी कैसा परफॉर्म करके गई है यूएस मार्केट में। एचडीएफसी बैंक के अंदर करीब डेढ़ परसेंट की मजबूती रही है। आईसीआईसीआई बैंक भी एक परसेंट मजबूत रहा है जो इंडिकेट करते हैं कि बैंकिंग सेक्टर में तेज़ी आ सकती है। बाकी IT company फिलहाल थोड़ा सा सुस्ती के साथ ही क्लोजिंग देखी गए हैं। इसके अलावा दुनिया की पांच सबसे बड़ी कंपनी आप देखेंगे सबसे ज़्यादा तेज़ी बनी है टेस्ला के अंदर साढ़े चार परसेंट की। इसके बाद एनवीडिया का स्टॉक इस वक्त काफ़ी अच्छा लगता है हम लोगों को करंट लेवल से। एनवीडिया में भी आज साढ़े चार परसेंट की तेज़ी बनी है। गूगल का शेयर के अंदर सवा एक परसेंट तेज़ी है और एप्पल का शेयर भी पॉजिटिव नोट के साथ ही क्लोज करके गया है। तो पांचों कंपनी फिलहाल यहाँ पर पॉजिटिव नोट के साथ क्लोज करके गई हैं। इसके अलावा यूएस का दस साल की बॉन्ड की अगर आप देखें बॉन्ड यील्ड, ये भी इसका फिलहाल थ्री पॉइंट एट जीरो के आसपास आ चुकी है, यानी यहाँ भी साढ़े एक परसेंट ज़्यादा गिरावट हुई है। ये भी हमारे लिए एक अच्छा इंडिकेशन है। एंड क्रूड ऑयल के अंदर फिलहाल हल्की सी तेज़ी बनी है सौ सौ रुपये के आसपास की, बट ठीक है, डाइजेस्टेबल है। इसके अलावा गिफ्ट निफ्टी आप देखेंगे तो फिलहाल ये डेटा प्रॉपर अपडेट हुआ नहीं है। बाकी डाउ फ्यूचर और नैस्डैक फ्यूचर में फिलहाल तेज़ी के साथ ही क्लोजिंग हुई है। अब हमारा मार्केट कहाँ पर ओपन कर सकता है, तो इसके लिए हम लोग आते हैं सीधा निफ्टी के चार्ट पर। तो इसके लिए ये हम लोग आ चुके हैं निफ्टी चार्ट पर। देखो निफ्टी के चार्ट पर आपको एक चीज़ समझ में आएगा कि निफ्टी के चार्ट में आपको यहाँ पर एक पॉजिटिव क्रॉसओवर बिल्टअप होता हुआ नजर आ रहा होगा। इसके अलावा एक पॉजिटिव क्रॉसओवर इससे पहले बिल्टअप हो चुका है चौबीस हज़ार चार सौ के ऊपर। तो ये हमारे लिए एक अच्छे संकेत ऑलरेडी बन चुके हैं और लगातार यहाँ पर आप देखेंगे तो ब्लैक लाइन के ऊपर ही आपको ट्रेडिंग होती हुई नजर आ रही है। जो ब्लैक लाइन है ये हमारे लिए सपोर्ट लाइन का काम कर रही है और ऊपर में जो रजिस्टर्स हमारे सामने एक ही है वो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लेवल। तो अभी हमारे लिए मंडे सेशन ऑनवर्ड क्या हो सकता है? देखो मंडे सेशन ऑनवर्ड मार्केट की एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट चौबीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास कहीं पर ओपन कर सकता है। ऐसा ओपन करेगा तो मार्केट के लिए जो सपोर्ट रहेगा मंडे सेशन में चौबीस हज़ार आठ सौ और आठ सौ पच्चीस की रेंज का रहेगा। ऊपर में रजिस्टर्स मार्केट फेस करेगा पच्चीस हज़ार सौ के लेवल का। पच्चीस हज़ार सौ के आसपास आएगा, यहीं पर हम लोग सेल कर सकते हैं कि स्टॉप लॉस प्लेस करके, जो कि पच्चीस हज़ार एक सौ पचास का पचास पॉइंट का हम लोग लगा सकते हैं, बहुत छोटा सा, क्योंकि अगर इसको ब्रेक करता है तो मार्केट पच्चीस हज़ार दो सौ सवा दो सौ निकल जाएगा। इसीलिए आपको करना ही है कि अगर पच्चीस हज़ार सौ के आसपास ही मंडे सेशन में हम लोग आते हैं तो यहीं पर हम लोग एक बार ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज पच्चीस हज़ार के आसपास आता है तो वहाँ से हो सकता है कि छोटा मोटा डिप देके मार्केट वापस कंटिन्यू अपसाइड मोमेंटम कंटिन्यू करे।
इसके बाद हम लोग आते हैं बैंक निफ्टी के टेक्निकल चार्ट के ऊपर। तो यहाँ भी आपको एक पॉजिटिव क्रॉसओवर बनता हुआ नजर आ रहा है और ये क्रॉसओवर अगर बन जाता है, सस्टेन कर जाता है, तो डेफिनेटली हम लोग को एक अच्छा पुल बैक रैली यहाँ से मिल सकती है। और ये पुल बैक रैली का जो रजिस्टेंस हो सकता है वो बावन हज़ार आठ सौ पर ही हम लोगों को मिलेगा। अब करना क्या है, मंडे सेशन क्या हो सकता है। देखो मंडे सेशन मार्केट के लिए जो रजिस्टेंस है हमारे जो लास्ट मार्केट ने फेस किया है पूरे दो हफ्ते से, वो इक्यावन हज़ार दो सौ के लेवल का है। अगर हम लोग इक्यावन हज़ार दो सौ के ऊपर खुल जाते हैं, इसके ऊपर अगर मान लेते हैं कि हम लोग ओपन करने जा रहे हैं, अगर ओपन कर जाते हैं तो उस केस पर मार्केट का जो सपोर्ट चेंज हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे लिए पचास हज़ार आठ सौ का, यानी चार सौ पॉइंट नीचे रहेगा करीब ज़ीरो पॉइंट एट फाइव परसेंट के आसपास का। और ऊपर में जो रेजिस्टेंस मार्केट आपको दिखाएगा, फेस करेगा, वो सीधा रहेगा रेजिस्टेंस इक्यावन हज़ार छः सौ पचास के आसपास का। इक्यावन छः सौ पचास आएगा तो हम लोग एक छोटा सा स्टॉप लॉस प्लेस करेंगे इक्यावन हज़ार आठ सौ का, और यहाँ से एक बार के लिए हम लोग छोटा बड़ा प्रॉफिट बुक करके चल सकते हैं। बाकी डिप के अंदर अगर मौका मिलता है बाय करने का तो हम लोग एक बार छोटा सा स्टॉप लॉस प्लेस करके वापस रिवर्सल के लिए ट्राई कर सकते हैं। सो गाइस ये तो था हमारा एक्सपेक्टेशन कल के लिए। अब हमेशा की तरह जैसे हमने आपको स्टार्ट किया था कि आपको एक ब्रेकआउट स्टॉक हम लोग निफ्टी के वीडियो के अंदर जरूर प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए चलते हैं आज का हमारा ब्रेकआउट स्टॉक देखते हैं कौन सा है। तो देखिए आज का हमारा जो ब्रेकआउट स्टॉक है उसका नाम है बजाज ऑटो लिमिटेड। थोड़ा सा स्टॉक महंगा है, दस हज़ार चार सौ छः का है और राउंडिंग पैटर्न यहाँ पर आप देखेंगे बना है। काफ़ी लंबे समय के बाद स्टॉक ने दस हज़ार के लेवल को ब्रेक किया, ब्रेक करके काफ़ी अच्छी कैंडल यहाँ पर वॉल्यूम के साथ दी है। तो काफ़ी लोग यहाँ पर कहेंगे कि सर स्टॉक काफ़ी महंगा है। देखो आप सौ रुपये वाले दस स्टॉक परचेस करते हो तो आपको कितना हज़ार पे करना पड़ता है, और जब सौ शेयर परचेस करते हो तब आप वहाँ पर कितना पे करते हो, टेन थाउजेंड। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि आप सौ शेयर नहीं परचेस करते, आप एक शेयर परचेस कर सकते हैं, जिससे कि अगर ये स्टॉक टेन परसेंट अपसाइड का मोमेंटम देता है तो सेम आपको रिटर्न वही मिलेगा जो आपको सौ रुपये वाला शेयर आपको प्रोवाइड करता है। शेयर महंगा महंगा बेशक ज़रूर है, बट यहाँ पर क्वांटिटीज़ आपको कम आएंगी, बट आपको इन्वेस्ट जो अमाउंट करना होता है वो आपको सेम करना होता है। सपोज अगर आप किसी एक शेयर के अंदर पचास हज़ार इन्वेस्ट करते हो जो स्टॉक पचास रुपये वाला है, तो आप क्या करते हो, क्वांटिटीज़ उसके अंदर निकालते हो। बट यहाँ पर आपको क्या करना है, सिर्फ फाइव शेयर्स की क्वांटिटी ही आप बाय कर सकते हो। यहाँ पर क्वांटिटीज़ बेशक कम है, बट यहाँ पर क्वालिटी जो है स्टॉक की काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो यहाँ पर आपको बाय करने से पहले सेल्फ एनालिसिस भी जरूर करना है। काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट स्टॉक ने यहाँ पर दिया है। अगर कल कोई भी स्टॉक के छोटा मोटा डिप मिलता है, अगर स्टॉक दस हज़ार दो सौ पचास के आसपास आता है, तो यहाँ से हम लोग जो है अपसाइड के लिए जा सकते हैं। एक्सपेक्टेड है कि ये स्टॉक हमें शॉर्ट टर्म में दिवाली तक हो सकता है कि बहुत जल्दी बारह हज़ार पाँच सौ प्लस तक के टारगेट आपको टेस्ट कराए, यानी साढ़े बारह परसेंट से लेकर पंद्रह परसेंट तक का अपसाइड स्टॉक के अंदर फर्दर यहाँ से जो है और अनलॉक हो जाता है। सो गाइस ये फिलहाल स्टॉक को लेकर के हमारा क्लियर कट ओपिनियन। इसके अलावा आपका क्या ओपिनियन है आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.